आज का वीडियो ट्रावल लिलेटेट तो बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि हम लोग अभी इस वीडियो में बात करने वाले हैं हमारे व्लॉगर्स के लिए एक बहुत ही ज्यादा यूस्फुल टूल ठीक है जो लोग व्लॉगिंग करते हैं रेगुलरली या फिर चीज होता है व्लॉगिंग जो स्टिक होता है वह और वही कुछ कुछ स्टिक होते हैं जो बहुत अच्छे क्वालिटी के होते हैं पर बहुत ज्यादा प्राइसी होते हैं ठीक है जो लोग स्टार्ट कर रहे हैं अभी के लिए बजट में थोड़ा प्रॉब्लम उनके साथ होता ही है हमेशा ठीक है तो हम लोग आज लाने वाले एक व्लॉग इस टिक जो की बजट फरनली है आपके लिए ठीक है जिसका बजट आपको आराउंड 600 को आराउंड आपको मिल जाएगा तो यह है वह वाला व्लॉगिंग स्टिक जो की यंत्रा लाई के तरफ से आता है जिसका मैं नाम भूल गया क्योंकि मैं रोई शर्मा का फैन हूँ और इसका प्राइस आता है एक्जक्ट फाइब हाँ स्क्रू उठा लिया मैंने मिट्टी में गिर गया था स्क्रू ठीक है इसका वेट एक्जक्ली 220 ग्राम का है ठीक है तो यह अच्छा तो है प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा है क्योंकि जो गोप्रो का ऑफिशियल में आता है जो माउंट आता है ऐसा वाला जो आता ह है वो काफी महंगा आता है 2200 रुपए का आता है इंस्टाथी 60 वाला भी बहुत ज्यादा महंगा आता है और यह वाला बहुत लंबा भी है 29 फीट है सायद ठीक है आप देखी सकते है मैं आपको दिखा रहा हूँ कितना लंबा है ठीक है आप इसको ऐसे करके खोलके एक एक अच्छा ही है मतलब व्लॉग इतने से ज्यादा दूर से तो कोई करता नहीं है ठीक है..? अगर फेज व्लॉग करना है तो अच्छा है क्वालीटि भी अच्छा है काफी मतलब वेट भी सही है एकदम गोपड के लिए सही है non फोन के लिए शायद थोड़ा सा लाइट लग सकता है आपको अगर फोन के लिए उस करेंगे पर मुझे लगता है कि इस प्राइस रेंज में यह बहुत ज्यादा अच्छा है और बेस्ट है ठीक है तो आप इसको जरूर डेस्क्रिप्शन से चेक आउट कर सकते हैं और यह वा